ममा, आपने हमारी न्यू काट ठोग ती? मेरी गल्ती के वज़ाद से गाड़ी पे डेंट पड़ गया कल, कल तो मेरी एक बहुत जरूरी मीटिंग है और वो भी ऑपोसिट डारेक्शन में मुझे ऐसा लगता है हमने गाड़ी लेकर बहुत बड़ी गल्ती कर ली गाड़ी ठोग गई क्या? तुमने गाड़ी ठोग दी? रमी, एक छोटा सा स्क्रैच ही है और कुछ नहीं है छोटा सा स्क्रैच है, कितना बड़ा स्क्रैच है? मैं अभी देखकर आता हूँ ममा, आपने हमारी न्यू काट ठोगती? अब क्या होगा? ये छोटा सा स्क्रैच है? वो अब छोटा सा ही है ये पूरा का पूरा डेंट है और ये गाड़ी ऐसे ठीक भी नहीं होगी इसको तो किसी मेकानिक के बास लेके जाना पड़ेगा इसमे तो बहुत पैसे खर्च हो जाएंगे ना? अब वो तो वहाँ जाके पता चलेगा कितने पैसे खर्चोंगे? चाभी दो मुझे अजय मुझे वहाँ हुण करते हैं sorry अब क्या करना क्या है उसने बोला है गाडी में बहुत कर्चायाएगा सच्छा कितना दस हजार रुपे दस हजार रुपे हम दस हजार रुपे अब कहां से लाएंगे अब कहां से क्या लाएंगे अब गाड़ी खरीदी है तो उसे खर्चा तो उठाना पड़ेगा ना मुझे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा मुझे तो लग रहा है मैंने गाड़ी खरीद के लिए गलती कर दी खेर छोड़ो गलती तो किसी से भी हो सकती है और अब हम 10,000 रुपे कहां से लाएंगे मैं दूंगे 10,000 रुपे तो तुम्हारे पास कहां से आ है इतने पैसे ममा पापा जो आपने मेरे शिनाया और स्यान की ट्यूशन के लिए पैसे दिये थे उससे अग गाड़ी का डेल ठीक करवा लो अरे नहीं बेटा तुम्हारी पढ़ाई जादा इंपोर्टन है नहीं पापा वैसे कुछ दिनों के लिए ट्यूशन्द हमारी बंध है तो वो पैसे हमें चाहिए ही नहीं देखा किपी समझदार बेटी है हमारी हम मिल क्लास लोगों की यही तो मजबूरी है इधर के पैसे उधर और उधर के पैसे इधर लगाने पड़ते हैं तब जाके हमारा काम चलता है अरे भाई है तुम सब यहां बैटे हो एक खुश ख़बरी है मुनीत लेकिन तुम आगे से ध्यान रखना तुमने गाड़ी अकेले चलानी नहीं है मैं आपकी बात सारी मानोंगी मैंने आपकी बात मानके कल से ड्राइविंग स्कूल भी जॉइन कर लिया है कल से मेरी क्लासे शुरू है अब मैं बिल्कुल ही गलती दुबारा नहीं करूंगी अच्छा ठीक है पापा पांकेक खाने चले पांकेक्स हाँ ठीक है गाड़ी में घुमने चलते हैं अच्छा सुनो ना रमी कल मेरी कित्टी पाती है तो आप मुझे कल ड्रॉप कर देना कल कल तो मेरी एक बहुत जरूरी मीटिंग है और वो भी ऑपोसिट डिरेक्शन में तुम ऐसा करना सुनीता के साथ चली जाना सुनीता का हजबेंड उसको ड्रॉप करेगा ही ना रमी जाएंगे तो हुस सेगी मगर उनकी काम ना बहुत छोटी सी है अब तो हमारे कार बिल्कुँ ठीक हो गई है तो आप मुझे छोड़ते जाना ना अब बाबा दोनों ऑपोजिट डिरेक्शन में है अगर पहले मैं तुम्हें छोड़ने जाओंगा फिर मैं अपने काम पर जाओंगा तो पता है कितना पेट्रोल लग जाएगा और पेट्रोल तो वैसे भी कितना महंगा हो गया है प्रमनी अब जब गाड़ी ख्रीद लिए ना तो इन छोटी छोटी बातों पर इतना ध्यान मत दिया करो अच्छा बाबा ठीक है छोड़ाओंगा खेर छोड़ो पैंकेक खाने चले हाँ चार में घूमने चलाओ गाड़ी के चक्कर में इस महीने का सारा बजट उपर नीचे हो गया है रिपेर पे दस हजार लग गए पेट्रोल पे भी दस हजार लग गए बीस हजार तो यही हो गए और अब पुनीत की ट्राइविंग स्कूल की फीज है भगवान और बच्चों को गाड़ी में बैठ कर कभी शॉपिंग पे जाना है कभी पैनकेक खाने है कभी टॉइज लेने है कैसे मैनेज होगा यह सब अनान्या जान नहां करा तीन देन से नहाई नहीं है अप्ली आज नहीं नहीं बहुत थंड है उपड़ से घीजर भी खराब है तो तुमने मुझे प्रताय को नहीं गीजर कराब है यह न मनीक मुझे लगा आप अल्रड़ी बजट को लेकर इतने पंशान हो अल्वेड़ी तो फिर कोई बाद नहीं अनान्या बेचा मैं भी जो सुबह नहाई थी ना वो भी ठंडे फानी से ममा मुझे पता है जब आप नहां कर राए थे आप पूरे 20 में तक का आप रहते अले-अले बहस मत करो अब जो भी है गीजर खराब है ठीक तो कराना ही पड़ेगा ना मैं मैं भी जाके प्लंबर को बुलाता हूँ ठीक है जब घीजर ठीक हो जाएगा तो मैं नहाल होगी जब लेगे प्लंबर हाथ चला गया क्या क्या कहता है गीजर पूरी तना से खराब हो चुका है और अभी रिपेर नहीं होगा इसको नेया ही लेना पड़ेगा और नेया गीजर कम से कम आट से 10,000 रुपे का एगा एगा भगवान फिर नेया खर्चा यहां से खर्चा फितम अबज में नहीं आरा कहां से आएंगे अभी एपैसे एभगमान इस कौन है हलो है अब ओके ओकी माम ओके कौन था बच्चों की त्यूशन टीचर क्या कहीं थी अभी तक चासिस बंद हैं मगर नेक्स्ट वीक से क्लासिस में शुरू कर रही हूं तो बच्चों को फीस के अगले हफते से भीश देना बच्चों की स्कूल की ट्यूशन फीस जो हमने आलग रखी हुई थी उससे तो हमने गाड़ी रिपेर करवा ली रमनी मेरी तो सारी सेविंग्स पी खतम हो गया इस गाड़ी को लेने के चक्कर में मुझे ऐसा लगता है हमने गाड़ी लेकर बह अरती जा रही है हां ऐसा करो रमनी आपना यह गाड़ी बेच दो क्या अगर अगर अब इस गाड़ी को बेचने जाएंगे ना तो बहुत कम पैसे मिलेंगे जितने भी मिलेंगे उतने ही सही यह रोज-रोज की टेंशन तो खतम होगी पर बच्चे उनका क्या वो तो बहुत उदास हो जाएंगे ना लई थैयाओ पापा हम नियू कार क्यों बेच रहे हैं मैंने तो अपनी सारी फैस को बना दिया था कि हमने इत्ती बड़ी नियू कार ली है अब मैं उनको क्या वोरूंगी अब हम घूमने किसपर जाएंगे बच्चों हमारी जिम्गी जैसे पहले थी वैसे ही हो जाएगी और कार का क्या है यह तो कुछ बल की खुशी देती है और उसके बाद टेंशन ही टेंशन कभी फ्यूल की टेंशन, कभी रपैर की टेंशन, कभी किसी चीज की टेंशन, कभी उसी चीज पर ऐसी चीज हमें रखनी ही क्यों है, जिससे हमें इतनी टेंशन मिले यहीं बात है हाँ, बात तो ठीक है ठीक है, तो फिर आप काल बेच दो ठीक है? हाँ तो फिर हम उस गाड़ी के ऊपर राउंड लगाने चले हाँ ठीक है एक आंक्री राउंड लगा सकते है ना ठीक है चलो चालो बाइ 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 कार इस कार के बिना ही सही पर अब हम मेडल ग्लास लोग चैन से तुझी पाएंगे आओ बच्छो थैंक यू सो मच विडियो को पूरा देखने के लिए टाइपस ऑफ किड्स इन विंटर्स लाइब हो चुका है हमारे चैनल रुमनीक सिंग 1313 पर मुझे तो बहुत हड़ लगती है मैं तो लाती ही नहीं हूँ विडियो दिखने के लिए क्लिक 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 बहुत अच्छी वीडियो है क्लिक क्लिक क्लिक